वेलकम स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम एक्सरसाइज 1.2 के कुछ क्वेश्चंस करेंगे। आइए देखते हैं question number one find a rational number between one by four and one by two तो स्टूडेंट्स इसमें पूछा गया है कि वन बाय फोर और वन बाय टू के बीच में एक RATIONAL NUMBER पूछा। Find a rational number in between one by four and one by two. Students इसको करने के लिए ना दो टेक्निक्स हैं, तो पहले एक टेक्निक से कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इन दोनों नंबर्स का क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे। क्या करेंगे हम, एलसीएम। एलसीएम निकालेंगे फोर का और टू का। तो आप एलसीएम निकालो। एलसीएम ऐसा क्यों निकालेंगे, क्योंकि हमें जहाँ पे जो डिनोमिनेटर है ना दोनों सेम चाहिए। अगर दोनों डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो थोड़ा सा RATIONAL NUMBER को निकालने में दिक्कत आएगी, बट हमने काम आसान कर लेना है। आसान कैसे करेंगे, पहले एलसीएम निकालेंगे। तो हमने क्या देखा कि one by four and two का जो एलसीएम है वो कितना है, वो फोर ही है, है ना। तो ये लिखा था वन बाई फोर, ये तो मुझे फोर चाहिए, ऑलरेडी वन बाई फोर है, तो ये वन बाई टू था, तो मुझे इसको कन्वर्ट करना है किसमें, फोर में। तो किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, टू बाय टू से। जैसे हमने इसको टू बाय टू से मल्टीप्लाई किया तो ये वन बाय फोर आ गया। ध्यान से देखो, ये टू वन ज़ा टू, टू बाय फोर, अब डिनोमिनेटर हो गया सेम, ठीक है। अब इसके बीच में हमने RATIONAL NUMBER निकालना है। अब देखो यहाँ पे एक छोटी सी कंफ्यूजन होगी। अगर हम इसी को नंबर लाइन पे ड्रा करें तो यहाँ पे जीरो है ना, फिर वन आएगा यहाँ पे, तो ये वन बाई फोर भी जीरो और वन के बीच में होगा, है ना। तो ये इसको अगर हम देखें, है ना, इसको देखें टू बाई फोर, तो ये भी जीरो और वन के बीच में है, तो हमें इसे आइडेंटिफाई करना है। बट यहाँ पे देखो ये डिनोमिनेटर सेम है और न्यूमरेटर डिफरेंट है वन एंड टू। तो अगर लेट इट बी ये हमारा वन बाई फोर होता और ये हमारा नेक्स्ट वन बाई टू है, तो अभी भी इसके बीच में अगर कोई पूछे ना आपको ये कैसे आया, ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जैसे हम नंबर लाइन वाला पढ़ते हैं तो, तो ये इसके बीच में कितने नंबर्स होंगे, ये इनफाइनाइट नंबर्स हैं, पहले ये समझ लो आप, है ना। लेकिन अगर आप नंबर लाइन में देख रहे हैं तो वन के बाद हमारे पास क्या आ रहा है, इसको ये टू बाई फोर था, ये टू बाई फोर था, ये ठीक है, वन के बाद टू आ रहा है, यानी कि सीधा वन और टू है, इसके बीच में हमें कोई नंबर नहीं दिख रहा, बट हमें तो इसके बीच में इनफाइनाइट नंबर्स हैं, उनमें से कोई एक ढूंढना। फर्दर फिर क्या करेंगे, अगर ऐसी स्थिति आ जाएगी तो फर्दर हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो वन बाई फोर है ना, और ये टू बाई फोर हमारा जो, इसको लेट it be, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और इसको भी टू से कर लेते हैं। ध्यान से देखना, इसको भी टू से कर लेते हैं और इसको भी टू से कर लेते हैं। अब हमारा आंसर क्या आया, टू वन ज़ा टू डिवाइडेड बाय फोर टू ज़ा एट, ये हो गया टू बाय एट। अब ये कितना होगा, टू टू ज़ा फोर, फोर बाय एट। आप देखो, आपको अब आप इसी को नंबर लाइन पे ढूंढते हो जैसे, तो हमारे पास पहले टू बाय एट आएगा, फिर थ्री बाय एट आएगा, फिर फोर बाय एट आएगा। तो हमने देखो बड़ी आसानी से एक नंबर हमने ढूंढ लिया। तो लिखेंगे कैसे इसको, इसको लिखने के लिए हम यहाँ पे मैं एक रफ शीट यूज़ करता हूँ इसके लिए, ताकि आपको और क्लैरिफाई हो जाए। तो लिखेंगे कैसे इसको, हम क्या करेंगे, first of all, first of all we make the denominator of both terms same by doing multiplication, by doing multiplication, that is 1 by 4 multiplied by 2 by 2 and, uh, 1 by 4 multiplied by 2 by 2 and 1 by 2 multiply by, कैसे करेंगे हम इसको, 4 बाय 4। ठीक है, तो ये क्या आ गया हमारा, ये आ गया हमारा टू बाय एट, ये आ गया फोर बाय एट। आप देयरफॉर लिखेंगे यहाँ पे, देयरफॉर टू बाय एट, ध्यान से देखो, is less than three by eight is less than four by eight. अब हमने क्या देखा, अगर हम इसको सॉल्व कर रहे थे टू बाई एट को, तो इसका आंसर क्या है, वन बाई फोर ही है। जब इसको सॉल्व कर रहे थे तो आंसर क्या था, वन बाई टू ही है। तो यहाँ पे देखा हमने इन बिटवीन क्या आ गया हमारा, थ्री बाई एट। तो therefore three by eight is the rational number in between, क्या था ये हमारा number, one by four and one, one by four and one by two. तो स्टूडेंट्स आई होप सो कि आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन का जो मैंने एक इंट्रोडक्शन दी है आपको समझ आ गई होगी। अब आप इसको इस किस्म के क्वेश्चंस को बेटर वे से निकाल सकते हो। हमने पहले क्या करना है, डिनोमिनेटर सेम करने हैं। तो डिनोमिनेटर हमने सेम किए, तो मैंने एग्जांपल में आपको बताया यहाँ पे कि जैसे हमने यहाँ पे एलसीएम करके सेम किए तो ये हमारे पास क्या हो रहा था, हमने यहाँ पे भी एलसीएम फोर फोर आया था तो फोर वाली स्थिति में हमें इन बिटवीन नंबर नहीं मिला। फिर हम नेक्स्ट स्टेप पे गए, फिर हमने इसको जो फोर के बजाय हमने इसको एट एट करने की कोशिश की तो फिर वहाँ पे हमें नंबर मिल रहा था। तो अब मुझे उम्मीद कि आपको ये क्वेश्चन ना समझ आ गया, तो आप ऐसे क्वेश्चंस को निकाल लोगे। अगर आपकी कोई फिर भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना। तो आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा represent these numbers on the number line. ये कोई दो नंबर दे रखे हैं जो हमने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करने हैं। तो देखो ध्यान से, हम क्या करेंगे, जैसे एक नंबर लाइन है बना लिया हमने, ये जीरो से शुरू हो रही है और ये मैंने वन रखा है और ये पॉइंट आगे टू है। ध्यान से देखो, सबसे पहला काम क्या करना हमने, इसका नंबर का डिनोमिनेटर देखना है, ये क्या फोर है ना, तो इस जो वन है ना हमारा, इस वन को का भी हमने डिनोमिनेटर फोर कर देना है। अगर ये फोर है तो मुझे जो उसका न्यूमरेटर है वो नंबर लेके आना है कि इन दोनों को सॉल्व करके आंसर हमारा वन आ जाए। तो वो कैसे हो सकता है, four by four, four by four को कैसे लिख सकते हैं हम, वन लिख सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे एट बाई फोर को यहाँ पे लिखते हैं तो कैसा हो जाएगा फिर ये टू हो जाएगा। हमें क्वेश्चन क्या था, सेवन बाई फोर। ध्यान से देखो आप, अब इसके ये फोर थे ना, ये तो हमने इस लाइन के फोर पार्ट बनाने हैं। पहले के वन टू थ्री फोर, फिर फाइव सिक्स सेवन एट, है ना। ये मेरा फर्स्ट लाइन का स्पेसिफिकेशन कैसा हो गया, one by four, two by four, three by four, ये फोर बाई फोर ऑलरेडी था, ये five by four, six by four, ये सेवन बाई फोर और ये एट बाई फोर। हमें क्या पूछा उसने, सेवन बाई फोर। तो ये जो नंबर है हमारा सेवन बाई फोर हमने लाइन पे रिप्रेजेंट कर लिया। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट कैसा हमारा माइनस में फाइव बाई सिक्स है। चलो नेक्स्ट भी इसी लाइन पे बना लेते हैं छोटा सा। अब आपको पता है ये जीरो यहाँ रखते हैं तो ये माइनस में आया तो ये कहाँ होगा, टूवर्ड्स the left hand side. तो ये मैं इसको माइनस वन कर लेता हूँ। अब आपने क्या देखना है, ये क्या था, सिक्स था, तो हमने क्या करना है, इसका डिनोमिनेटर में सिक्स रखना है। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करें कि ऊपर आंसर भी हमारा क्या हो जाए, सिक्स माइनस वन आ जाए। तो कैसे होगा, सिक्स बाय सिक्स को करेंगे तो आंसर कैसा होगा, बट ये कैसे होंगे, माइनस में। अब आप हमने इसको कितने यूनिट्स में बांटना है, कितना था ये, छः था ना, तो हमने इसको छः यूनिट में बांटना है, यानी कि वन टू थ्री फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो पहले वाला कितना था, minus one by six, minus two by six, minus three by six, minus four by six, minus five by six और ये माइनस सिक्स बाई सिक्स। हमें क्या पूछा उसने, minus six by six. It mean ये नंबर हमारा Minus five by six. तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये दोनों क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपको समझ आ गया है। आप इनकी प्रैक्टिस करना खूब सारी। आप अगर आपके कोई डाउट्स होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, हम उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे और दोस्तों में बांटोगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे। Thank you students.